मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। SC-ST छात्रों के लिए Bihar के इन तीन जिलों में बनेंगे आवासीय विद्यालय। BPSC के तहत राज्य में इतने शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया हुई शुरू। Deputy CM की चेतावनी के बाद SKMCH में डॉक्टरों को देख भड़क गए प्रधान सचिव। 2207 वाहन चालकों का कटा E-challan. Virat Kohli के मैदान पर इस शख्स के पैर छूने का वीडियो हो रहा वायरल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SC-ST छात्रों के लिए Bihar के इन तीन जिलों में बनेंगे आवासीय विद्यालय। राज्य में SC-ST छात्रों के लिए राज्य सरकार के द्वारा Bihar के तीन जिलों में आवासीय विद्यालय का निर्माण करवाया जा रहा है। बता दें कि इसके लिए अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के द्वारा कार्य योजना भी तैयार कर ली गई है। मालूम हो कि जिन तीन जिलों में छात्रों के लिए एक सौ तिरपन दशमलव चार तीन करोड़ रुपए खर्च कर आवासीय विद्यालय का निर्माण करवाया जा रहा है, उनमें दरभंगा, जहानाबाद और बगहा शामिल है। इस भवन के निर्माण का कार्य भवन निर्माण विभाग को सौंपा गया है। बता दें कि इन तीनों स्थानों पर सात सौ बीस, सात सौ बीस बच्चों के रहने और पढ़ने की व्यवस्था की जाएगी और साथ ही वह सारी सुविधाएं भी उपलब्ध करवाई जाएगी जो उन्हें पढ़ने और रहने के दौरान मिलनी चाहिए। आवासीय विद्यालय के निर्माण को लेकर राज्य सरकार के द्वारा विभाग को संबंधित जिलाधिकारियों के सहयोग से तीन एकड़ जमीन उपलब्ध करवा दी गई है, जिसे हर हाल में इस साल तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। Sewage treatment gap को पूरा करने के लिए दी गई राशि। कुछ दिनों से ऐसी खबर चल रही थी कि एनजीटी के द्वारा राज्य सरकार पर ठोस और तरल अपशिष्ट के अपशिष्ट प्रबंधन के गैप को शीघ्र पूरा न करने के लिए रिंग फंड अकाउंट खोलकर चार हजार करोड़ रुपए जमा करने और जल्द से जल्द अपशिष्ट प्रबंधन के कार्य को पूरा करने का आदेश दिया गया था। लेकिन एनजीटी के द्वारा राज्य सरकार पर चार हजार का कोई अर्थदंड नहीं लगाया गया है, बल्कि इस राशि का उपयोग अपशिष्ट प्रबंधन के कार्यों के लिए अलग खाते में रखकर करने का आदेश दिया गया है, ताकि इस काम को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके। बता दें कि एनजीटी की ओर से आदेश दिया गया है कि अन्य राज्यों को भी अपशिष्ट प्रबंधन के कार्यों को तीव्र गति से कराने के लिए इसी प्रकार रिंग फंड अकाउंट खोलकर उसमें चिन्हित राशि रखने और योजनाओं को पूर्ण करना है। Bihar की राजधानी में महीने में होने वाले पहले अपराध के आईओ बनेंगे थाना अध्यक्ष। Bihar की राजधानी पटना में बढ़ते आपराधिक घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए एसएसपी के द्वारा थानेदारों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि अब हर महीने थाना क्षेत्र में होने वाली पहली हत्या, लूट, डकैती व अन्य गंभीर कांडों के आईओए थानेदार बनेंगे, जिसके बाद इस मामले की थानेदारों के द्वारा गंभीरता से जांच की जाएगी और अपराधियों को पकड़कर जल्द से जल्द चार्जशीट सौंपेंगे। इसके साथ ही एसएसपी के द्वारा थानेदारों को यह भी निर्देश दिया गया है कि वह अपने क्षेत्र के ऐसे अपराधियों की सूची तैयार करें जो अंतर जिला अपराधी हैं, ताकि इन अपराधियों को लेकर पटना के बाहर भी संबंधित थानेदार को जवाब तलब किया जा सके। इसके अलावा थानेदार अब हर महीने दो बार बैंकों में लगे सुरक्षा उपकरणों या संसाधनों की जांच करेंगे और साथ ही दो साल के भीतर हुए ऐसे कांड जिनका उद्भेदन नहीं हुआ है उनकी सूची बनाकर फरार चल रहे आरोपितों को गिरफ्तार करेंगे।
BPSC के तहत राज्य में इतने शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया हुई शुरू। जिलावार पद विद्यालय शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर तय किया जा चुका है और संबंधित जिलों को आवंटित भी कर दिया गया है। बता दें कि रोस्टर क्लियरेंस के साथ कोटिवार आरक्षण अधियाचना अब जिलों को आवंटित पद पर सीधी नियुक्ति के लिए मांगी गई है। विषयवार आरक्षण रोस्टर का अलग अलग संधारण जिला स्तर पर कक्षा नौ से बारहवीं तक के विद्यालय अध्यापक के लिए किया जाएगा। वहीं आरक्षण समाशोधन से संबंधित कार्य जिला पदाधिकारी द्वारा विद्यालय अध्यापक का किया जाना है। बता दें कि फिलहाल राज्य में लगभग एक दशमलव सात आठ लाख शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू है। विवाद की स्थिति में third party lab में होगी smart meter की जांच। Bihar विद्युत विनियामक आयोग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब अगर स्मार्ट प्रीपेड मीटर को लेकर किसी प्रकार का विवाद उत्पन्न होता है तो ऐसी स्थिति में स्मार्ट प्रीपेड मीटर की जांच third party lab में कराई जाएगी। बता दें कि इस दौरान प्रीपेड मीटर के सॉफ्टवेयर के साथ हार्डवेयर का भी परीक्षण किया जाएगा। हालांकि इस व्यवस्था को मंजूरी देने से पहले फिलहाल उसका मूल्यांकन किया जा रहा है। मालूम हो कि प्रीपेड मीटर की मंजूरी को लेकर हुई सुनवाई में आयोग के अध्यक्ष सुशील सिन्हा और सदस्य एस सी चौरसिया की बेंच के द्वारा यह माना गया है कि उपभोक्ताओं की तरफ से smart meter की सटीकता को लेकर जो विवाद सामने आता है वह कहीं से भी गलत नहीं हो सकता, क्योंकि यह सरकार की एजेंसी के माध्यम से Bihar डिस्कॉम द्वारा लगवाए जा रहे हैं। ऐसे में राज्य में third party meter testing lab होना जरूरी है ताकि उपभोक्ताओं को मीटर की सटीकता की वास्तविक स्थिति की जानकारी मिल सके। KBC के नाम पर अट्ठाईस हजार रुपए की ठगी। इन दिनों Bihar में लगातार साइबर ठगी की घटनाओं में बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि ताजा मामला नवादा जिले के हिसुआ थाना क्षेत्र के सिंगरौली का है, जहां अपराधियों के द्वारा KBC में 25 लाख रुपए जीतने का झांसा देकर अट्ठाईस हजार रुपए की ठगी कर ली गई है। मालूम हो कि जिसके साथ ठगी की गई है वह सिंगरौली गांव निवासी संदीप कुमार है। बता दें कि पीड़ित युवक के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार उसे कॉल कर यह बताया गया था कि वह KBC में 25 लाख रुपए जीत चुका है और इसके साथ ही उसे 25 लाख रुपए का रसीद भी भेजा गया और फिर अट्ठाईस हजार रुपए का झांसा देकर अपने अकाउंट में मंगवाया गया। वहीं जैसे ही मुझे उसके बारे में जानकारी मिली तो जब मैंने उस नंबर पर दोबारा संपर्क करने की कोशिश की तो फोन नहीं उठाया गया। Bihar State Bar Council के मतदाता सूची में शामिल होने के लिए बढ़ी समय सीमा। वैसे लोग जो Bihar State Bar Council के मतदाता सूची में शामिल होना चाहते हैं लेकिन उसके लिए आवेदन नहीं कर पाए थे, उनके लिए खुशखबरी है। बता दें कि Bihar State Bar Council के चेयरमैन वरीय अधिवक्ता रमाकांत शर्मा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब Bihar State Bar Council के होने वाले चुनाव में मतदाता सूची में नाम शामिल करने के लिए जो फॉर्म भरे जा रहे थे उसकी अंतिम तिथि को बढ़ाकर अब पाँच जून दो हज़ार तेईस कर दिया गया है। बता दें कि पहले यह तिथि 6 मई 2023 की निर्धारित की गई थी। वहीं अब अगर अधिवक्ता के द्वारा 5 जून 2023 तक फॉर्म नहीं भरा जाता है तो उसका नाम बार काउंसिल के आगामी होने जा रहे चुनाव के मतदाता सूची में शामिल नहीं किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भरे हुए फॉर्म को अधिवक्ता एसोसिएशन में जमा करेंगे, जिसे एसोसिएशन के अध्यक्ष या सचिव के अलावा बार काउंसिल का कोई भी सदस्य अग्रसारित कर उसे बार काउंसिल में जमा करवा देगा।
नई शिक्षक नियमावली को लेकर राज्य में विरोध लगातार जारी। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट बैठक में नई शिक्षक नियमावली को मंजूरी दे दी गई थी। वहीं जब से इस नियमावली को मंजूरी दी गई है, तब से लगातार शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा नियमावली और राज्य सरकार का विरोध किया जा रहा है। बता दें कि बीते शनिवार को भी शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा विरोध करते हुए कहा गया कि सरकार को एक बार फिर से इस नियमावली पर विचार करना चाहिए और पहले से नियोजित शिक्षकों पर परीक्षा की शर्त नहीं थोपनी चाहिए। बता दें कि इस मामले को लेकर संघर्ष मोर्चा का कहना है कि उन्हें अन्य राजनीतिक दलों का समर्थन मिल रहा है। ऐसे में उन्हें उम्मीद है कि सरकार इस मामले पर जरूर सकारात्मक पहल करेगी। उन्होंने बताया कि तेरह और चौदह मई को उनके द्वारा पूरे Bihar में शिक्षक चले माननीय के द्वार अभियान चलाए जाएंगे और सरकार से इस नियमावली को वापस लेने की मांग करेंगे। इसके साथ ही बीस से तीस मई तक शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा जिला में कन्वेंशन भी आयोजित किया जाएगा। Bihar के Shailesh Kumar ने ऊंची कूद में जीता स्वर्ण पदक। चार से सात मई तक बेंगलुरु में चलने वाली पांचवी open para athletics international championship में Bihar के Shailesh Kumar के द्वारा ऊंची कूद में स्वर्ण पदक जीता गया है। बता दें कि इसी जीत के साथ Shailesh Kumar अब आठ से पंद्रह जुलाई तक पेरिस में होने वाले वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए भी क्वालिफाइड कर चुके हैं। बता दें कि इस बात की जानकारी Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन के द्वारा दी गई है। वहीं Shailesh Kumar के सफलता पर महानिदेशक रविंद्रन संकरन के द्वारा बधाई देते हुए कहा गया है कि हम सबके लिए बहुत खुशी और गर्व की बात है। इसके साथ ही Bihar के सभी खिलाड़ियों के लिए काफी उत्साहवर्धक भी है। मालूम हो कि Shailesh Kumar को कला संस्कृति और युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय, सचिव वंदना प्रेयसी और Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के निदेशक पंकज राज के द्वारा भी उनकी इस उपलब्धि को लेकर बधाई और शुभकामनाएं दी गई हैं। दो हज़ार दो सौ सात वाहन चालकों का कटा E-challan. बीते दिन विशेष अभियान के तहत राज्य भर में परिवहन विभाग के द्वारा फिटनेस फेल गाड़ियों पर यातायात नियमों और मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के उल्लंघन को लेकर जांच अभियान चलाते हुए सात हजार सात सौ इकहत्तर वाहनों की जांच की गई, जिसमें से विभिन्न धाराओं के तहत दो हजार दो सौ सात वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। मालूम हो कि इस दौरान परिवहन विभाग के द्वारा एक दिन में कुल दो करोड़ अड़सठ लाख से अधिक का जुर्माना लगाया गया है। दरअसल राज्य में वाहनों के फिटनेस जाँच के लिए एक अभियान की शुरुआत की गई है, जिसके तहत हफ्ते में दो दिन यानी कि मिली जानकारी के अनुसार शुक्रवार और शनिवार को व्यावसायिक वाहनों के लिए विशेष जांच अभियान चलाई जाएगी, जिसमें हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ फिटनेस और परमिट का भी जांच किया जाएगा। बता दें कि अभियान सभी जिलों में जिला परिवहन पदाधिकारी, एमवीआई और ईएसआई द्वारा संयुक्त रूप से चलाया जा रहा है। Deputy CM की चेतावनी के बाद SKMCH में डॉक्टरों को देख भड़क गए प्रधान सचिव। कुछ दिनों पहले Bihar के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपने औचक निरीक्षण में गड़बड़ी देखने के बाद आला अधिकारियों के साथ बैठक बुलाकर कई निर्देश दिए गए थे, जिसका असर बीते दिन मुजफ्फरपुर के SKMCH अस्पताल में देखने को मिला। दरअसल राज्य के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत जब अस्पताल का निरीक्षण करने पहुंचे तो उनकी नजर उन डॉक्टरों पर पड़ गई जो ओपीडी में थे और बिना एप्रॉन के दिखे, जिसके बाद वह गुस्से से लाल हो गए और डॉक्टरों से लगातार कई सवाल किए गए एवं प्रधान सचिव के द्वारा डॉक्टरों को कहा गया कि वह एप्रॉन में ही रहें, क्योंकि इस तरह की लापरवाही बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वहीं इसके बाद जब वह डेंटल वार्ड में निरीक्षण करने पहुंचे तो वहां की मशीन को ठीक से काम करते नहीं देख कई सवाल पूछे, जिसके जवाब से असंतुष्ट दिखे। वहीं उस दौरान जो डॉक्टर उपस्थित नहीं थे उनका उन्होंने सीएल रजिस्टर दिखाने के लिए कहा, जिसमें उन्होंने पाया कि सीएल रजिस्टर पर कई डॉक्टरों की हाजिरी नहीं है, जिसके बाद उन्होंने अनुपस्थित डॉक्टर पर कार्रवाई करने का निर्देश दिया। जाति गणना पर एससी के रोक से BJP पर RJD हमलावर। जब से Bihar में हो रहे जाति जनगणना पर हाई कोर्ट के द्वारा रोक लगाया गया है, तब से लगातार BJP और महागठबंधन के बीच बयानबाजी देखी जा रही है। बता दें कि एक बार फिर से RJD और जदयू के नेताओं के द्वारा BJP पर जमकर हमला बोला गया है। जदयू के राष्ट्रीय महासचिव व प्रवक्ता राजीव रंजन के द्वारा BJP पर निशाना साधते हुए कहा गया है कि उनका रवैया मुंह में राम बगल में छुरी की कहावत को चरितार्थ कर रहा है। उन्होंने कहा कि ऊपरी मन से इसके नेता समर्थन जरूर करते हैं, लेकिन अंदरूनी तौर पर शुरू से ही इसका विरोध करते आए हैं। जब इनकी मंशा इस गणना को रोकने में सफल नहीं हुई तो उन्होंने अपने लोगों से इसे रुकवाने के लिए कोर्ट में याचिका दाखिल करवा दिया। BJP के लोग यह नहीं चाहते कि Bihar के पिछड़े अति पिछड़ों को अपनी वास्तविक संख्या पता चले, क्योंकि अगर उन्हें पता चल जाएगा तो वह समाज को सशक्त बनाने के लिए आवाज उठाने लगेंगे। वहीं राजद उपाध्यक्ष उदय नारायण चौधरी के द्वारा कहा गया कि जातीय जनगणना पर उच्च न्यायालय के अंतरिम आदेश के बाद भाजपा बेनकाब हो गई है। उसका वास्तविक चेहरा और दोहरा चरित्र सबके सामने उजागर हो गया है। भाजपा दलित बहुजन विरोधी गोलवलकर गैंग बहुजन आबादी के सच को सामने नहीं आने देना चाहती और उसे डरती है। पीड़ितों की मदद के लिए मुजफ्फरपुर पहुंचे पप्पू यादव। बीते दिन मुजफ्फरपुर के सदर थाना क्षेत्र के रामदयालु नगर में आगजनी की घटना घटित हो गई थी, जिसमें कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। मालूम हो कि इन्हीं पीड़ितों से मिलने के लिए आज यानी कि सात मई को जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो व राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव मुजफ्फरपुर के श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज अस्पताल पहुंचे। इस दौरान उन्होंने डॉक्टरों से पीड़ितों के स्वास्थ्य को लेकर जानकारी प्राप्त की और साथ ही यह भी आग्रह किया कि वैसे लोग जो पचास प्रतिशत से ज्यादा गंभीर रूप से जले हुए हैं उन्हें तुरंत पटना रेफर कर दिया जाए ताकि बेहतर चिकित्सा से उनकी जान बचाई जा सके। मालूम हो कि मौके पर पप्पू यादव के द्वारा पीड़ित के परिजनों को पंद्रह हजार रुपए की राशि भी मुहैया कराई गई है। इसके साथ ही पप्पू यादव जैसे ही मुजफ्फरपुर पीड़ित लोगों से मिलने पहुंचे तो आग लगी की घटना में जले हुए घर के मलबे को देख जिला अध्यक्ष वेद प्रकाश को कहा कि जल्द से जल्द घर की साफ सफाई की जाए और पीड़ित के परिवारों को खाने की सामग्री मुहैया कराई जाए। Virat Kohli के मैदान पर इस शख्स के पैर छूने का वीडियो हो रहा वायरल। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के पूर्व कप्तान Virat Kohli का एक वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें वह मैदान में किसी के पैर छूते नजर आ रहे हैं। बता दें कि यह घटना बीते दिन दिल्ली कैपिटल के खिलाफ खेले गए मुकाबले की है, जहां Virat Kohli ने मैदान में अपने बचपन के कोच राजकुमार शर्मा का पैर छुआ। मालूम हो कि मैच से पहले जब विराट मैदान पर अभ्यास कर रहे थे तो उनके बचपन के कोच ग्राउंड पर पहुंचे, जिनको देखकर विराट अपना प्रैक्टिस और उनके पांव छूकर उनका आशीर्वाद लिया। इस दौरान उनके कोच के द्वारा बताया गया कि Virat Kohli कभी भी जूनियर्स के साथ खेलना पसंद नहीं करते थे। वह मुझसे अक्सर पूछा करते थे कि मैं बड़ों के साथ कब खेलूंगा, जिस पर मैं कहता था कि आप अभी बहुत छोटे हैं, इसलिए आपको अपनी आयु वर्ग के बच्चों के साथ खेलना होगा। लेकिन उन्होंने मुझसे कहा कि वह मुझे आउट नहीं कर पाते, मैं उन्हें खेल सकता हूँ। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, कन्हैया कुमार, अभिषेक राज, रंजीत कुमार झा, बिट्टू कुमार झा, अनवर करीम खान, नुन्नू गोलू कुमार, शंकर मुखिया, के के सिन्हा, मुट्टू रंगीला, रवि शंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, देव देवानंद देव, नीतीश कुमार, नौशद अंसारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, यातायात नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों पर आपके अनुसार क्या कार्रवाई की जानी चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।